हेलो दोस्तों, कैसे हैं? आज आपको पढ़ाएंगे वर्णमाला पर आधारित पार्ट टू। इसमें जैसे ये स्पेलिंग लिखी गई है S P O R A D I C, तो इसमें प्रश्न ऐसे रहता है कि पूछता है कि अंग्रेजी वर्णमाला में कितने जोड़े ऐसे हैं और उसी स्थान पर हैं जिस स्थान पर ये जोड़े हैं और हैं। जैसे कि अगर डायरेक्ट लिख दिया जाए ए बी और सी, तो ए के बाद बी आता है, बी के बाद सी आता है, तो इसमें कितने जोड़े होंगे? ए बी, उसके बाद ए सी और बी सी, क्योंकि अंग्रेजी वर्णमाला में यही क्रम होता है, ए के बाद बी आता है, बी के बाद सी। तो ए और बी का भी जोड़ा सही है, बी और सी का भी जोड़ा सही है और ए और सी का भी जोड़ा सही है। लेकिन अगर इसी में लिख दिया जाए ए सी डी, तब इसमें तीन नहीं होगा, क्योंकि ए के बाद बी आता है, जबकि यहाँ क्या लिखा गया है सी, तो ए के बाद बी और बी के बाद सी, तो यानी कि ए का जोड़ा इनमें से किसी के साथ भी मैच नहीं खा रहा है। अब सी को देखिए, सी के बाद आता है डी, तो इसमें भी सी के बाद है डी, तो इसमें मैच खा रहा है, तो एक ही जोड़ा बनेगा सी और डी, जबकि ए के साथ कोई नहीं। तो ठीक इसी तरह से प्रश्न लिखा रहता है कि निम्न में से कितने अक्षरों के युग्म ऐसे हैं जिनके बीच उतने ही अक्षर आते हैं जितने की वर्णमाला अंग्रेजी में होते हैं, ऐसे युग्मों की पहचान करो। तो यहाँ पर कैसे इसे लगाया जाएगा यही हम देखेंगे। तो सबसे पहले जो यस लिखा गया है, यस के बाद हम देखते हैं कि क्या-क्या अंग्रेजी वर्णमाला में आता है और उसी क्रम में हम लिखना शुरू करेंगे। तो एस के बाद क्या आता है? एस टी, और देखिए यहाँ लिखा गया क्या गया है पी। तो जहाँ हम जो बोल रहे हैं वो अगर अक्षर मिल जाएगा उसको हम एक जोड़ा मान लेंगे। जैसे S T U V W X Y Z, तो क्या कोई जो हमने बोला इसमें से कोई मैच खाया? नहीं। पी, पी से शुरू करते हैं। पी के बाद क्या आता है? क्यू आता है, तो यहाँ पे इधर क्यू नहीं है, पी क्यू आर। अब देखिए ध्यान से, पी क्यू आर, तो क्यू तो नहीं आया लेकिन आर आ गया, तो एक जोड़ा इसे माना जाएगा, P Q R. S T U V, तो पी के साथ एक जोड़ा बना। अब आते हैं ओ पर, तो ओ पी है ना, अंग्रेजी वर्णमाला में ओ के बाद पी आता है, तो चाहे लेफ्ट में मिल जाए या राइट में, तो इसे भी माना जाएगा ओ और पी का एक जोड़ा। इधर मिल गया। अब इधर देखते हैं O P Q R S T, कुछ नहीं मिल रहा है। फिर आर से देखते हैं, R S T U V नहीं बना इधर, आर एस टी यू इधर भी नहीं बना। ए से देखते हैं, ए बी सी डी नहीं बन रहा है, A B C D E नहीं बन रहा है। डी से शुरू करते हैं, A B C D, D E F नहीं बन रहा है। आई के बाद आता है I J K L M N O, I J नहीं बन रहा है। सी देखते हैं, C D E F G H I J तो नहीं बन रहा है। तो कितने जोड़े इसमें बन रहे हैं, एक, पी और आर का, ओ और पी का। तो इसका आंसर क्या होगा, दो। अब इसी तरह से एक और प्रश्न है, government, G O V E R N M E N T. तो बस आप अंग्रेजी वर्णमाला के हिसाब से बोलते जाइए, जहाँ पे अक्षर टकरा जाए उसको एक जोड़ा मान लीजिए। तो G H I J K L M है ना, एक जोड़ा ये, एम एन ओ पी, बस जी के साथ एक जोड़ा। <clears throat> ओ से देखते हैं, ओ पी क्यू आर, एक जोड़ा ओ के भी साथ। आर के बाद क्या आएगा, S T U V W, तो ओ के साथ केवल एक जोड़ा। बी पे देखते हैं, V U V W X Y Z नहीं बन रहा है। ई पे देखते हैं, E F G H I J K, no. R S T U V नहीं बन रहा है, R S T U V W नहीं बन रहा है। N O P Q R S, N O P Q R नहीं बन रहा है। एम के साथ देखते हैं, एम एन, एम के साथ बन रहा है एन का, तो M N O P Q R S, M N O P नहीं बन रहा है। ई का देखते हैं, E F G H I J K L, E F G नहीं, N O P Q R, देखिए एक आर और एन का बन रहा है, ध्यान से देखिए, N O P Q R. T के साथ देखते हैं, T U V W X Y Z नहीं, तो कितने हुए, एक दो तीन चार, इसका आंसर आ गया चार। एक अगला प्रश्न लिखते हैं, C O M P O S E, तो गिनिए सी से, C D E F G H I नहीं, O P Q R S, तो ओ के साथ एस का जोड़ा बन रहा है। <clears throat> O P Q R S T है ना, एम एन ओ, देखिए एम का ओ के साथ बन रहा है, M N O P Q, M N, ठीक। पी से देखते हैं, P Q R S P इधर भी नहीं आएगा, ओ, ओ के बाद पी आता है क्या, पंद्रह सोलह, ओ के बाद पी आता है, तो ओ के साथ पी का भी बन रहा है, तो O P Q R S, O P Q, S के साथ देखते हैं, S T U V W X S, E F G H I J K, तो कितना बना, तीन जोड़ा बना इसका। बहुत सरल है, बस आप पढ़ते जाइए और जहाँ पे अक्षर टकरा जाए उसी को आप एक जोड़ा मान लीजिए। शिफ्टेड में देखते हैं, S T U V W X Y, एच आई, एच के बाद आई आता है तो एक जोड़ा बन गया एच आई का। तो H I J K L M, F G H I F G H, तो एफ के साथ एच का भी बन रहा है, देखो एफ जी एच। टी का देखते हैं, T U V W X T U V, मतलब उस अक्षर को बाएं भी देखेंगे दाएं भी, कहीं भी बन जाएगा, मान लेंगे उसको सही। A B C D E, देखिए डी के बाद ई आता है, है ना, D E F G H I J नहीं बन रहा है, तो इसमें भी कितने बने, तीन जोड़े। इसी तरह एक और है डॉक्यूमेंट, तो गिनिए इसको भी, D A B C D E F G H I J K O P Q R S T U नहीं बन रहा है। C D E F G H, C D E नहीं बन रहा है। U V W X Y, U V W X, M N O P, M N O P Q, E F G, E F G H I J, N, N के बाद क्या आएगा, ओ, एन ओ। इधर देखते हैं N O P Q R S T, तो टी के फिर से देखते हैं टी का T U V W X Y Z, तो इसमें कोई भी जोड़ा नहीं बना, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, जीरो। जैसे इसमें देखिए एच के बाद आई आता था, है ना, और अंग्रेजी वर्णमाला में भी आता था और यहाँ भी आया है, इसीलिए इसको एक जोड़ा माना गया। लेकिन इसमें कोई भी दो अक्षर ऐसे नहीं हैं जो उसी क्रम में हों जिस क्रम में अंग्रेजी वर्णमाला में होते हैं। तो बस कभी-कभी परीक्षा में ये एक नंबर की सवाल आ जाती है, तो अंग्रेजी वर्णमाला पर आधारित है, इसीलिए मुझे लगा कि इसे भी आपको कैसे लगाया जाता है दिखाना चाहिए। इसमें कुछ है नहीं, बस वही गिनना है, जहाँ पे अक्षर टकरा जाएगा उसी को आप एक जोड़ा मान लेंगे, ठीक है।